मयूर ग्रुप पर पड़ी छापे मारी मंडरा रहा है आईकार विभाग का खत्रा पकड़ी गई टैक्स की चोरी आईटे विभाग के हाथ में है मयूर ग्रुप की गर्दर नमस्कार जी मुझे कहते हैं नामिका पांडे और आप इस वक देख रहे हैं वीके नियूज उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश के कानपूर की जानी मानी कंपनी मयूर ग्रुप जिसका टर्न ओवर छे सो हजार करोड का है मयूर ग्रुप पर चौथे दिन भी लगातार IT की रेड के बाद जाज जारी है अब तक की जाज के दोरान 80 करोड से जादा की टैक्स की चोरी और करीब 50 करोड का संदिक दिलेन देन पकड़ा गया है इसके साथ ही 7 करोड का कैश और 26 किलो सोने के जेवरात मिले है वही अर्बो की काली कमाई को रियल स्टेक के खपाने में साक्ष सामने आई है साफटा की नियमों का भी उलंगन करने की बाद सामने आई है जाज पूरी होने के बाद IT अफसर मयूर ग्रुप के टैक्स चोरीग से लेकर अन्य मामलों का खुलासा करेगा सबसे बड़ी बात कि एक बार फिर साफटा का उलंगन करके 41 करोण की चोरी का मामला मिल गया है मयूर ग्रुप में छापी मारी के दोरान आईकार विभाग के अधिकारी के पैरो तले जमीन खिसक गए इतनी पड़ी मात्रा में टैक्स की चोरी, कैश और सोना मिलने की उमीद उनको भी नहीं थी अभी भी 150 से जादा अधिकारी 35 जगों पर कारिवाई कर रहे है 2019 में भी कंपनी के निदेशिकों की गिरफतारी साफटा के उलंगन में ही हुई थी अब इस बार फिर 41 करोड की चोरी पकड़ी गई है आपको बता देए कि साफटा SAFTA है क्या दक्षण एसिया मुक्त व्यापार समझोता South Asian Free Trade Area उन साथ दक्षण एसिया देशों का समझोता ये बांगलादेश, घुटान, भारत, माल्दियू, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका का गठन है इसका मुख्याल है काठमांडू, नेपाल में है कंपनी ने बोगस कंपनियां यानि जिनका वस्तित्ता से कोई अस्तित्व नहीं है और सिर्फ दस्तावेज में याकी है, उनके नाम पर 19 करोड का लोन लिया था साथ ही आपको बता दे कि आईकर विभाग 150 अफसरों की टीम ने मयूर रुप के कानपूर से लेकर कानपूर दिहाद, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, इंदौर, तेवा, समेत 35 जगों पर बीते गुरुवार को एक साथ छापे मारी की कानपूर में ही इसके मालिक रहते हैं, इसके चलते केवल कानपूर में ही मयूर के 20 ठीकानों पर छापे मारी के बाद जाच चारी है फिलाल के लिए इस खबर पर आप क्या कुछ कहेंगे, हमें कॉमें सेक्षिन में जरूर बता हैं, देखते रहें वीके ने जुतर पदेश, थान्यवाद